दोस्तों, आज की वीडियो में हम Mahesh Dattani जी के लाइफ एंड वर्क से रिलेटेड कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को देखेंगे। और दोस्तों, अभी पिछली वीडियो में हमने बात करी थी Mahesh Dattani जी की बायोग्राफी पर, हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने इनकी लाइफ और इनके वर्क्स को डिटेल में डिस्कस किया था। तो आज की वीडियो में हम इनकी लाइफ एंड वर्क से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज़ देखेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि what does Dattani live. यहाँ पर व्हाट नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पर वेयर कर लीजिएगा, W H E R E where. तो यहाँ पर हो जाएगा where does Mahesh Dattani live, यानी Mahesh Dattani जी कहाँ रहते हैं। तो Mahesh Dattani जी दोस्तों बैंगलोर में रहते हैं। ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। दोस्तों जितना भी यहाँ पर काले पेन से लिखा है वो सभी यहाँ पर आंसर्स हैं। तो यहाँ पर हमारा सेकंड क्वेश्चन है कि when was Dattani born, यानी Mahesh Dattani जी का जन्म कब हुआ था। तो दोस्तों इनका जन्म हुआ था नाइनटीन एटी, 1958 में। तो ऑप्शन जो सी वाला यहाँ पर सही है दोस्तों। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Mahesh Dattani was awarded Sahitya Akademi award in in the year 1998 for his one of the following works, यानी Mahesh Dattani जी को दोस्तों साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था नाइनटीन नाइन्टी एट में, और उनके इनमें से कौन से वर्क था जिसके लिए उन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। तो दोस्तों उन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था उनके जो फाइनल सोल्यूशन उनका जो प्ले है इसके लिए। तो ये वाला जो वर्क है दोस्तों फाइनल सोल्यूशन, इसके लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था इन 1998 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि name the city where Mahesh Dattani was born, यानी Mahesh Dattani जी का जन्म किस सिटी में हुआ था ये बताना हमें, उनका उस सिटी का नेम बताना है। तो Mahesh Dattani जी का दोस्तों बैंगलोर सिटी में जन्म हुआ था। तो the name of that city is Bangalore. And next question है हमारा कि Mahesh Dattani is the is that dash Indian English playwright to win Sahitya Akademi award, यानी बताना है इनमें से दोस्तों कि Mahesh Dattani जी इंडियन इंग्लिश प्ले राइट थे जिन्होंने साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला, जिनको मिला था। तो वो दोस्तों कौन से नंबर पे थे? तो दोस्तों वो first Indian English playwright हैं Mahesh Dattani जी जिनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है ये सही है। तो यहाँ पर आप भरेंगे first, Mahesh Dattani is the is the first Indian English playwright to win Sahitya Akademi award.
और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि play pen is established by, यानी प्ले पेन किसके द्वारा इसकी स्थापना हुई, यानी ये इस्टेब्लिश किया गया प्ले पेन। दोस्तों प्ले पेन जो है, जब हमने इनकी बात करी थी कि बायोग्राफी में, तो प्ले पेन जो है दोस्तों इनका एक खुद का थिएटर ग्रुप था और ये इन्होंने इस्टेब्लिश किया था इन 1984 में। तो ये दोस्तों इस्टेब्लिश किया गया है महेश दत्तानी जी द्वारा। It is a, it is his, it is this play pen is his own theatre group. ये महेश दत्तानी जी का खुद का मतलब थिएटर ग्रुप है और इन्होंने इस ग्रुप को फॉर्म किया था इन 1984 में। तो यहाँ पर महेश दत्तानी जी के द्वारा ही ये इस्टेब्लिश किया गया है ये थिएटर ग्रुप। तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए वाला है ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Dattani was a versatile art artist, यानी महेश दत्तानी जी एक वर्सटाइल आर्टिस्ट हैं एंड ही इज़ अ, और इनमें से और क्या है वो, तो दोस्तों वो एक डांसर भी हैं, साथ में डांस टीचर भी हैं और साथ में एक्टर भी हैं। <coughs> तो ऑप्शन जहाँ पर जो डी वाला है ये सही है, ऑल ऑफ द अबव, यानी इनमें से ये ऊपर वाले सभी, तो ऑप्शन डी सही है यहाँ पर। <coughs> न, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, माफ़ी चाहूँगा दोस्तों इसके लिए, खांसी थोड़ा आ रही है, I am so sorry for this. यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि thirty days in September is about, यानी थर्टी डेज इन सितंबर जो उनका प्ले है ये किस बारे में है। तो दोस्तों ये child abuse, child sexual abuse के बारे में है। तो ऑप्शन जो सी वाला है हमारा ये सही है इनका, ये दिस इज़ अ प्ले दोस्तों। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि do the needful is about, और ये जो प्ले है डू द नीडफुल, ये जो उनका प्ले है दोस्तों ये होमोसेक्सुअलिटी पर बेस है, बेस्ड है। तो ये ऑप्शन बी वाला सही है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों वो हमारा ये है कि morning raga has been directed by, दोस्तों ये <coughs> मॉर्निंग रागा जो है दोस्तों ये किसके द्वारा डायरेक्ट किया गया है, तो दोस्तों ये इसका डायरेक्ट, डायरेक्ट किया गया है ये हमारे महेश दत्तानी जी द्वारा। ऑप्शन डी वाला यहाँ पर सही है, महेश दत्तानी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महेश दत्तानी राइट्स अबाउट, यानी महेश दत्तानी जी किसके बारे में लिखते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शंस हैं हमारे कि व्हाट, uh, ही सीज अराउंड, यानी वो जो भी चीज़ें अपने आसपास देखते हैं उसके बारे में लिखते हैं, या व्हाट कंसर्न्स, uh, कॉमन पीपल, यानी जो कॉमन पीपल की क्या चिंताएँ हैं उसके बारे में लिखते हैं। ए बी आर करेक्ट, यानी दोनों ए बी सही हैं। All of the above, all the above are wrong, यानी ऊपर जो भी दिए गए हैं ये रॉन्ग है। तो दोस्तों वो दोस्तों इन दोनों के बारे में लिखते हैं, तो ऑप्शन सी वाला सही है हमारा, A and B are correct. Next जो क्वेश्चन है दोस्तों वो ये है कि Dattani's, uh, plays are marked by for, यानी महेश दत्तानी जी की जो प्ले है ज़्यादातर वो किस पर बेस्ड होते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि सोशल एंड पॉलिटिकल रियलिटीज़ उनमें देखने को आपको मिलेगी, साथ में अनकन्वेंशनल एंड एक्सप्लोसिव थीम्स रहती है, and sad and pathetic condition of child abuse, ये भी सही है। तो दोस्तों ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, डी वाला, ऑल ऑफ द अबव यानी ऊपर वाले सभी। तो यहाँ पर दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी इनके प्लेज में, तो ऑप्शन जो डी है ये सही है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि his only political play is, यानी उनमें से कौन सा प्ले है जो कि पॉलिटिकल प्ले के अंतर्गत आता है। तो फाइनल सोल्यूशन ये वाला प्ले दोस्तों इनका एक पॉलिटिकल प्ले है। And who is the author of the play seven steps around the fire, यानी seven steps around the fire जो प्ले है, स्टेज प्ले है दोस्तों ये, तो ये प्ले के ऑथर कौन है? तो दोस्तों हमारे महेश दत्तानी जी हैं ये इस प्ले के ऑथर। तो Mahesh Dattani option C is correct here. Next हमारे, हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि which, which of the, of the following, following drama, dramas does not deal with homosexualities, यानी इनमें से कौन सा ड्रामा है, कौन सा प्ले है वो जो कि होमोसेक्सुअलिटी के साथ डील नहीं करता है। तो दोस्तों फाइनल सोल्यूशन ऑप्शन सी वाला सही है क्योंकि ये एक पॉलिटिकल प्ले है, तो ये प्ले दोस्तों होमोसेक्सुअलिटी पर बेस्ड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो ये है कि Mahesh Dattani was born on in, uh, in Bangalore, यानी इसमें बताना है कि महेश दत्तानी जी का जन्म बैंगलोर में तो हुआ था, लेकिन कब हुआ था? तो दोस्तों उनका जन्म हुआ था सेवेंथ ऑफ अगस्त 1958, तो ऑप्शन सी वाला सही है यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि फाइनल सोल्यूशन इज़ अ, तो, uh, this is a political play, so option C D is correct here, political play. तो दोस्तों ये था कुछ ऑब्जेक्टिव, uh, टाइप क्वेश्चंस हमारे Mahesh Dattani जी के लाइफ एंड वर्क्स पर। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा आप लोग।